चलो ओके सभी को बाई बाई कर देते हैं चाहरे रिमत यहां रखना आपना है बट यह डॉलोजी हिल्स नहीं है यह है नागा हिल्स तो गाइस तो गाइस आज मैं जल्दी जल्दी उठ गया हूं और टाइम हो रहे है कोई आपको दिखाई रहा हूं और यह देखिए यह बिल्कुल भी रेडी नहीं है तो गाइस जैसे कि मैं आपको आज बता लूँ कि एक जो की नागालेंड का टिनिंग गाउं है वहां पर मैं जा रहा हूं रिमा नहीं जा रही क्योंकि इसका होता है मन खराब और वह थोड़ा सा हीलेरिया में पड़ता है और मैं क्यों जा रहा हूं वहां पर एक्चर जो कि अरिमा का बाई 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 राहूल है उसकी वहां पर कुछ दिनों के लिए पर WOMAN कश हो रहे है काफी आपस्टिंग मुझे काफ़ी शेट हो रहा है इस्वार हमारे साथ मद्व perseverance आए कि हमने यहां पर काफी कुछ एक्स प्लोर करना था जैसे कि हमने जाना था यहां पर कोहिमा मकोगचो एक जहां पर एक एरीमा के ना-Nा-Nा-Nians रहते थे उस विलेज में जाना था और हमने इंफाल भी जाने का program बनाया हुआ था बट सारा program खराब हो इसके करण है तो गाइस इस टाइम हम अपनी हमालें को बहुत ही मिस करते हैं क्योंकि हम जा नहीं सकते क्योंकि एरिमा बिल्कुल भी हिल एरिया में जर्णी नहीं कर सकती गाड़ी या कार में क्योंकि जरा सा भी एक-दो किलोमेटर भी ये गाड़ी में सफर करती है तो इसको सबसे माइनस पॉइंट रहा और जो कि वह टेनिंग गाऊ है वह बड़ा ही ट्रडिशनल गाऊ है क्योंकि दिमापूर नागालेंड से वह की 110 किलोमेटर यह बीस जो कि यहां से दिमापूर से 130 किलोमेटर की दूरी पर होगा तो हील एरिया में हैं काफी अच्छे कहते हैं वहां से व्यू है और जाके देखते हैं कैसे कैसे वहां पर इंट्रस्टिंग हमें क्या-क्या दिखने पर मिलता है क्या-क्या हमेरे साथ इंट्रस्टिंग वहां पर होता है तो गाइस अभी तक देख लिए क्यासे तो अभी बस गाड़ी आने ही वाली है और मैं और राहूल यहां पर से सुमो में जाएंगे क्यों से कि गाइस मुझे राहूल ने बताया कि महां की सड़क की कंडिशन काफी खराब है और वो इसलिए अपने गाड़ी नहीं ले मेलेंगे और राहूल भी पुरा रड़ी शड़ी हो के आ चुका है राहूल एक बैग तो एक बैग मेरा होगा और यहां बस यह रहने दो इधरी यह इधरी रहने दो हाँ है फाइनली जाने का वह घरी आ चुके है यहां पर अ आधा, आधा है जो टो खुशा आधा टो गाइश जो आधा सब को भाई बाई कर देते हैं जारी मत द्यां रखना आपना हा चल ठीक है आधा है अगर दो दो इस हमारी जर्णी रड़ी है जाने के लिए हम तयार है और राहूल भी पूलेश्ट आपकूर तियारा देखते हैं कैसे हमारी जर्नी रहती है और रीमा भी अभी यहाँ पर खड़े हो के ममी पापा और रीमा कर रहे है यहाँ पर जाने के लिए अलवीदा और रास्ते में हम रुके हैं वह है पिमला गां पिमला विलेश तो आगे की जर्नी देखते हैं कैसे बनती है रास्ता तो बहुत ही ज्यादा यहाँ से खराब होना शुरू हो गया हुआ है डस्टी डस्ट और रास्ता भी मैं आपको दिखाता जाओंगा तो पिमला ना विलेश पिमला विलेश पिमला विलेश आईए कर दो कर दो कर दो कर दो हो कर दो कर दो I want all I need ़ुद्हिस जएसे कि आप देखी सकते होंगे की रास्ता बहुत ही जाएं का ख्राव है जासी हो के लिए बहुत ही जाहन का खराव है कि अचास होगा हुआ है अभी साच-सतर किलो मिट्र है जो कि कबर करने को है और कंडिशन तो काफी जादा कराव है इस रास्ते की और सिंगल आइन रास्ता है कि अचास्ता है तो गैस आपने जैसे की रास्ते की हालत देखी ली होगी कितना का बुरा रास्ता है और मैं क्या ही बोलू कि पीट जो बैक का वो तो एकदम अकड़की हुई है यहां से वीव काफी अच्छा और काफी काफी हिली एरिया में यह जगा जो है जंक्शन का मन नाम तो मुझे भी निया मालूम बट जो भी है काफी सही है अच्छा वह रास्ते से आना था जा हमने यह शोटकट आ गया सिधा अच्छा यह तो फिर बड़ा पीछे से गूम के न जा उन्या दो यह बाश्ते आट अम आप्पेश से डाइब कारी, प्रणग यह आगे के यह जाए ही कोडिशन लगई कु जादा कलना नहीं लगई बकूत गाजा अब बट यां की टब्स पत्थ्रिला आह नहीं मात्या नहीं मालें काफी यह नहीं दूर होगा औह भी यह इ 40-50 km के आसपास है और चिंगम खाखा के गुजारा कर रहे हैं हम हैपी डेंट को याद कर रहे हैं साथ में इदर सुझी दिवा बेखा है तो एक चीज़ मैं आपको बता हूँ ऐसा लग रहा है कि जैसे हमारे हमाचल के डलोजी में जैसे हील्स है ना आप मेरे के पीछे का व्यू देखी सकते होंगे बट यह डलोजी हिल्स नहीं है यह है नागा हिल्स और काफी साही लग रहा भी थंडा थंडा भी में यहां पर लग रहे हलकी हलकी थंड भी है यहां पर और आगे देखिए कैसी जर्णी होने वाली है झालोजी है यहां पर आप मेरे का वघके वाली है